Hello champions, welcome to Fantasy CricBall. Guys, first of all, happy new year to all of you. आप सबको नौ वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं और ये नया साल आप सबके लाइफ में ना ढेर सारी खुशियां ले आए और आप बहुत अच्छी Fantasy team इस पूरे ईयर में बनाओ। जिस तरह की शुरुआत हमने की है, I hope इसी तरह से अब 2023 भी हमारा चलने वाला है। तो हैप्पी न्यू ईयर आप सबको। गाइज, आप भी ना मुझे बहुत अच्छे अच्छे विश कमेंट में जल्दी से कर लेना और अभी मेरे चैनल में अगर नए हो ना तो सबसे पहले मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लो। आज वैसे भी मैं कोई Match Prediction की बात करने नहीं आई हूँ। आप बहुत सारे लोगों की ऐसे मुझे डिमांड आई थी, मैंने उनके बिहाफ पे सोचा न्यू ईयर पे कुछ अलग करते हैं। Match Prediction तो रोज़ की बातें हो गई हैं। तो जैसा कि कुछ लोगों ने मुझसे पूछता है करते थे क्योंकि जीएल के बारे में बहुत सारे लोग टिप्स देने के लिए पूरे यूट्यूब में भरे हुए हैं जो आपको जीएल के टिप्स देंगे कि जीएल में आप कैसे टीम बनाओ, इस तरह से जीत सकते हो, उस तरह से जीत सकते हो। लेकिन गाइज, नए साल पे हम कुछ नया लेके आए हैं आप सबके लिए। वो होने वाला है small league special team. Small league special video कैसे बनाना है, अभी तक आपने जीएल की हज़ारों वीडियो देख रखी है, लेकिन मुझे हम बहुत सारे मेरे कमेंट आते हैं ऐसे कि स्मॉल लीग पे आप प्रॉपर एक वीडियो बनाओ, और मैंने आप सबकी ख्वाहिश पे एक प्रॉपर वीडियो लेके आई हूँ। गाइज, आप रिलेट कर पा रहे होगे अगर आपने भी कमेंट किया था तो, कि सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो आपके लिए ही आई है, वो भी न्यू ईयर सरप्राइज है ये वीडियो। तो गाइज, स्मॉल लीग की टीम में किस तरह से टीम बनाए, सबसे पहली चीज़ जो किसी भी मैच में टीम बनाने से पहले इंपॉर्टेंस होती है कि Pitch Report जानना। एग्जैक्ट Pitch Report क्या होगी, या तो बैटिंग को फेवर करेगी तो वहाँ पर आपको कैसे पता चलेगा। वहाँ पर अगर आप देखो ना कि फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम अगर ज़्यादातर मैचेस उस पिच पे जीतती है, इससे पता चलता है कि पिच बैटिंग की है। वहाँ पर टॉस जीतने वाली टीम भी पहले बैटिंग करना चाहेगी और बड़ा स्कोर खड़ा करके मैच को क्लीन स्वीप कर ले जाएगी, तो वहाँ से टीम बनाना इजी हो जाएगा। अगर बैटिंग पिच है और जो टीम टॉस जीत के बैटिंग करने आने वाली है तो हम उसको अपनी टीम में सीधे सीधे उसके टॉप प्लेयर्स को उठा के भर लेने वाले हैं और वहाँ पर उस तरह से जा सकते हैं। या अगर बॉलिंग पिच है, उससे भी आपको पता चल जाता है। आंकड़े तो हम आपको डेली वीडियो में प्रोवाइड करते ही हैं कि गाइस पिच पेसर की है या स्पिनर की है। जैसे अभी रिसेंटली आपके बिग बैश लीग चल रहा है तो वहाँ पर आप देखो ऑस्ट्रेलिया में मैच है, ऑस्ट्रेलिया का मैच है मतलब कि ज़्यादातर मदद आपकी मिलने वाली है पेसर्स को। अगर इंडिया में मैच होगा, अभी आपका वर्ल्ड कप आने वाला है, इंडिया में मैच होगा, आईपीएल आने वाला है, तो वहाँ पर आपके स्पिनर्स को भी उतनी ही मदद होती है जितनी कि पेसर्स को होती है। तो वहाँ पर कॉम्बिनेशन लगाना थोड़ा टफ हो जाता है। कुछ पिचेस फॉरेन की मैक्सिमम पिचेस में आपके पेसर ही ज़्यादा विकेट निकाल के देंगे, तो वहाँ पर आप पेसर्स को ज़्यादा अपने टीम में भरना है। गाइज, ये पहली बात हो गई है कि पिच के बारे में एग्जैक्ट पॉइंट टू पॉइंट जानकारी होना चाहिए अगर आप टीम बना रहे हो। आप ऐ भी उठा के किसी भी स्पिनर को टीम में भर दोगे और वो आपको कुछ नहीं दे के जाएगा मैच में, तो वैसी गलती तो बिल्कुल भी नहीं करनी है। गाइस, पैसे की बात है यार, घर से पैसे लगा रहे हैं हम तो सोच के लगाना है कि किस तरह से उस पैसे को हम डबल ट्रिपल और काफ़ी ज़्यादा कर पाएंगे।
इसके बाद देखो सेकंड क्या होने वाला है ना कि बैटिंग ऑर्डर जानना। बैटिंग ऑर्डर जानना बहुत ज़रूरी है। और बैटिंग ऑर्डर आप जानोगे कहाँ से? गाइस जैसे ही लाइनअप आता है ना, बहुत सारी साइटें पड़ी है, आपकी क्रिकबज है, फ़ैन कोड है, या हम खुद आपको प्रोवाइड कर देंगे। अगर आपकी नीड होगी तो हम Telegram पे आपको प्रोवाइड करेंगे, लेकिन उसके लिए Telegram ज्वाइन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो जाके Telegram पे ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि टीम तो आग लगा रही है पूरे बिग बैश लीग में, सबसे हाईएस्ट विनिंग परसेंटेज दिया है हमारे Fantasy CricBall ने। तो सबसे पहले लिंक पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाके ज्वाइन हो जाओ गाइस। मुझे भी हैप्पी न्यू ईयर पे आप सबके लिए और हैप्पी कर दो, लेकिन चलिए ठीक है। तो वहाँ पर आपको बैटिंग ऑर्डर पता चल जाएगी। small league की टीम बना रहे हैं हम, जीएल की टीम नहीं बना रहे हैं कि हम पाँचवें छठे नंबर पे रिस्क ले लेंगे। ये टीम है small league की, यहाँ पर हम बहुत रिस्क नहीं लेना है, हमको सेफ जाना है। ज़्यादातर कोशिश करो कि आप टॉप के थ्री फोर प्लेयर में ही बैटर में गेम ख़त्म करना है। हमारा टॉप थ्री फोर प्लेयर ही मैच ख़त्म कर देगा। और कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी, कैप्टन के लिए तो वैसे मैं फेवर नहीं करती हूँ जल्दी बैटर को, लेकिन अगर आप वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर भी रहे हो तो ओपनर्स के साथ जाओ, भले उस मैच में लॉस हो जाए, लेकिन हर मैच में लॉस नहीं होगा। ज़्यादातर कोशिश करो कि ओपनर्स के साथ हमको जाना है। और बैटिंग ऑर्डर ज़रूर जाने कि हमारे टीम में वही खिलाड़ी रहें जो कि उस मैच में परफॉर्म करने वाले हैं। ऐसा ना हो कि उनका नंबर ही ना आए। क्योंकि बहुत सारे मैच आप देखो आजकल तो पंद्रह रन पे ऑल आउट हो जा रही हैं टीमें, तो अगर मैच सौ एक सौ बीस के राउंड है तो आपका ऊपर का टॉप थ्री फोर ऑर्डर सब मैच खत्म कर देगा, तो पॉइंट कौन दिलाएगा? टॉप थ्री। तो बैटिंग ऑर्डर में जानो और टॉप के प्लेयर को टीम में भर लो। ये हो गया दूसरा, आज का दूसरा ज्ञान। <laughs> तीसरा पॉइंट हमारा ये होने वाला है guys, bowling, bowling attack. Bowling attack मतलब इससे मैं ऐसे रिलेट कर रही हूँ कि आप डेथ के बॉलर को टीम में लो। ज़्यादातर चांसेस होते हैं small league की टीम में, आप रिसेंटली किसी भी मैच उठा के देख लो, आपके डेथ के बॉलर सबसे ज़्यादा विकेट निकाल रहे हैं। लास्ट में आते हैं, वहाँ पर चांसेस होता है विकेट निकालने का। या तो आपका सामने वाले टीम की विकेट गिर चुकी होती है और आपका नीचे का सातवां, आठवां, नौवां, दसवां विकेट होता है जो कि बॉलर्स खेलते हैं। और बॉलर्स ना मतलब हैट्रिक भी आप ज़्यादातर उठा के देख लो कि हमेशा हैट्रिक भी डेथ के बॉलर को मिलती है। क्यों मिलती है, उसके पीछे रीज़न है क्योंकि वहाँ बॉलर बैटिंग करने आ रहा है। अब भाई बुमराह और Kuldeep Yadav back to back batting करने आएगा तो विकेट वहाँ हैट्रिक मार सकता है खिलाड़ी। <laughs> तो वही इसीलिए डेथ के बॉलर या फिर पावर प्ले के बॉलर, ये दो बॉलर को आप कोशिश करो ना कि अपने टीम में कवर कर लो। डेथ के बॉलर मुझे लगता है small league के लिए सबसे की प्लेयर होने वाले हैं।
तो ये जानना भी ज़रूरी होता है कि डेथ में बॉलिंग कौन कराएगा। ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी में एग्जैक्ट पता होता है कि भाई ये सब खिलाड़ी हैं, चाहे आप रसल को ले लो, बहुत सारे खिलाड़ी हैं, आप बात कर लो जिस तरह से अभी रिचर्डसन वगैरह हैं तो लास्ट में ही आते हैं, जॉर्डन को ले लो आप, हमेशा डेथ में बॉलिंग कराते हैं, विकटें मिलती है, पिटाई बहुत होती है लेकिन विकेट निकाल के हर मैच में दे जाते हैं। तो ये तीसरा पॉइंट हो, हो जाने वाला है आपके small league की टीम बनाने के लिए। फोर्थ पॉइंट क्या रहने वाला है ना, तो मुझे लग रहा है फोर्थ पॉइंट ये होगा कि आप लास्ट पांच मैच की परफॉर्मेंस, मतलब लास्ट परफॉर्मेंस देख सकते हो आप, प्लेयर की फॉर्म क्या चल रही है, प्लेयर की फॉर्म क्या चल रही है ये जानने के लिए हमें उसकी परफॉर्मेंस जाननी ज़रूरी है। उसकी परफॉर्मेंस अगर हम जान जाएंगे कि वो लास्ट पांच मैच में किस तरह के परफॉर्मेंस दे रहा है तो उसके बिहाफ पे हम जज कर सकते हैं। वो भी कैसे जज कर सकते हैं वो मैं आपको बता दे रही हूँ। गाइज अगर आप देखो ना कि कोई खिलाड़ी अगर लास्ट दो मैच में बहुत अच्छा चला है, हंड्रेड परसेंट लिख के कह सकती हूँ तीसरे मैच में फ्लॉप होने वाला है। आप स्टैट्स उठा के देख सकते हो। और जो खिलाड़ी दो मैच में या तीन मैच में फ्लॉप हुआ है वो चौथे मैच में चलने वाला है। हेल्स की परफॉर्मेंस उठा के देख लो, सबसे गजब का एग्जाम्पल है। स्टोइनिस की परफॉर्मेंस उठा के देख लो, या फिर आप देख लो जिस तरह से अभी recently Dooley back to back सारे मैचों में विकेट ले जा रहे थे, अभी विकेट नहीं मिली है लास्ट मैच में। या फिर आप उठा के बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं हमारे पास, अकील हुसैन एग्जाम्पल है जो हर मैच में विकेट ले जाता है, लेकिन हर दूसरे तीसरे मैच के बाद एक ऐसा मैच आता है जहाँ पर उनको एक भी विकेट नहीं मिलती है। तो ये एक ट्रिक आप लगा सकते हो small league की टीम बनाने के लिए कि अगर वो खिलाड़ी ने दो मैच में बहुत गजब की परफॉर्मेंस दे रखी है तो कंफर्म लिख के ले लो तीसरा मैच फ्लॉप होने वाला है, या दो तीन मैच फ्लॉप है तो चौथा मैच में जादू चलने वाला है। तो गाइज इस तरह से आप अपने टीम को बेस्ट से बेस्ट टीम बना सकते हो। बाकी देखो हम तो खुद आपको अपने वीडियो में सब कुछ कवर करके देते हैं, सारी चीज़ आप तक पहुंचाते हैं, मतलब इतने स्टैट्स, इतना अच्छा प्रेडिक्शन, गजब की चीज़ें रहती है। और बाकी फाइनल टीम तो आती है Telegram पे, जिसके लिए आप Telegram पे ज्वाइन हो जाओगे जल्दी से मेरे लिंक से। और गाइज देखो लास्ट पांचवा हमारा टॉपिक ये रहने वाला है ना, पांचवा टिप्स न्यू ईयर का पांचवा टिप्स ये होने वाला है गाइस, कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन। क्योंकि आप टीम बनाने के टाइम में आपने पिच के अकॉर्डिंग प्लेयर रख लिया है, बैटिंग के अकॉर्डिंग बैटर्स को रख लिया, विकेट कीपर को रख लिया, आपने बॉलर्स और ऑलराउंडर के एक कॉम्बिनेशन बना रखी है। और, और सिलेक्शन परसेंटेज पे जो आपको वीडियोस में बताते हैं ना कि सिलेक्शन परसेंटेज पे आप ज्वाइन कर लो भाई, जिसकी परसेंटेज ट्वेंटी परसेंट से कम है आप उस पर रिस्क ले लो। ये जीएल नहीं है, ये small league है, यहाँ पर इतना बड़ा रिस्क लेके आपको कहीं और नहीं जाना है।
इतने ही में रहो भाई, कम में ही रहोगे खुश रहोगे, बराबर में ही चलो, बहुत एक्स्ट्रा कुछ नहीं कर जाना है, नहीं तो आपकी टीम भी बहुत एक्स्ट्रे में चले भी जाएगी, एकदम ख़त्म हो जाओगे वहीं पर। तो वैसा नहीं करना है, सेफ जाओ। small league की टीम हम बना रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा, और मैं ज़्यादातर बिलीव करती हूँ small league की टीम, मैं खुद प्रोवाइड भी करती हूँ small league की टीम। मेरे को जीएल की टीम में तो मतलब मिनी जीएल्स मैंने बहुत सारे लोगों को विन करा रखे हैं, आपको स्क्रीनशॉट सारे Telegram पर मिल जाएगी, जो स्टैट्स आपको वीडियो में मिलता है आप उसके बिहाफ पे खुद से जीएल की टीम बना सकते हो। लेकिन small league की टीम हम किस तरह से सोच के बनाते हैं, ये चीज़ें आपके तक पहुंचा रहे हैं। तो लास्ट पॉइंट हमारा होता है कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन। कैप्टन वाइस कैप्टन के सिलेक्शन के लिए small league में सबसे बेस्ट ऑप्शन होने वाला है ऑलराउंडर। एकदम सोचने की, दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो आप हम पे छोड़ दो, हम तो टीम आपको बेस्ट दे ही देंगे। लेकिन आपको ये भी बोलते हैं कि लास्ट में आप एक दो चेंजेस अपने अकॉर्डिंग कर लेना खुद के सेटिस्फैक्शन के लिए। और लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है अगर आप सेफ खेल रहे हो, small league का मतलब ही होता है सेफ खेलो, सेफ खेलो, सेफ ले जाओ। तो भाई small league की टीम में आप खेल रहे हो ना, तो आप ज़्यादातर कोशिश करो कि आप कैप्टन वाइस कैप्टन ऑलराउंडर में जाओ। आपको बैटर्स पे या फिर बॉलर्स पे बहुत रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं। हाँ, कभी-कभी कुछ मैचेस में ऐसा बहुत श्योर अगर होते हो, जैसे लाइक बहुत सारे बॉलर्स को लेके हम बहुत श्योर होते हैं, रिचर्डसन, अकील हुसैन, ऐसे कुछ बॉलर्स हैं जिनको लेके हमें लगता है भाई ये तो कंफर्म विकेट ले जाएगा, Andrew Tye wicket taker bowler, तो वहाँ पर आप रिस्क ले सकते हो, वो इस कैप्टन के लिए, कैप्टन के लिए भी ले सकते हो। लेकिन मैं ज़्यादातर प्रेफर करती हूँ कि आप ऑलराउंडर पे साथ जाओ। ऑलराउंडर आपको बॉलिंग से भी पॉइंट दिलाएगा और विकेट अगर नहीं मिलती है तो बैटिंग से पॉइंट दिला देगा। तो वहाँ पर आपकी टीम बिल्कुल सक्सेसफुल हो जाएगी, आपका पूरी जो आपकी स्ट्रैटेजी है वो पूरी सक्सेसफुल हो जाएगी, आप सक्सेसफुल हो जाओगे और आप छोटे इन्वेस्टमेंट से बहुत सारे पैसे बना सकते हो। क्योंकि वही छोटा इन्वेस्टमेंट जो आपने एक बार इन्वेस्ट किया, 500 को आपने 1500 बना रखे हैं, 1000 बना रखे हैं, उस 1000 को 2000, 2000 से 5000, ये चीज़ें करनी है। और ये चीज़ें ऐसी होगी जब आप पूरी स्ट्रैटेजी फॉलो करोगे। गाइस देखो, अभी तो बहुत सारा मैंने लेक्चर दे दिया है आपकी small league ki best team बनाने के लिए, लेकिन अब ना मैं आपको एक स्पेशल बात बताने वाली हूँ। इस न्यू ईयर की स्पेशल बात क्या होने वाली है। क्रिकेट के आप भी फ़ैन हो, मैं तो बहुत बड़ी फ़ैन हूँ क्रिकेट की, और मुझे पता है आप यहाँ आए हो, वीडियो देख रहे हो, तो आप भी क्रिकेट के बहुत बड़े फ़ैन हो। तो गाइस फर्स्ट ऑफ जैन 2014 में कुछ स्पेशल हुआ था। कोरी एंडरसन, मतलब मैं बात कर रही हूँ इस समय कोरी एंडरसन खिलाड़ी, अगर आप उनको जानते होंगे तो मैं उनके बारे में आप तक कुछ पहुँचाना चाहती हूँ, क्योंकि उन्होंने इस दिन को कुछ स्पेशल किया था।
सबसे कम गेंदों में, मतलब न्यूजीलैंड के गजब के बल्लेबाज ने सबसे कम गेंदों पे, सिर्फ 36 गेंदों पे शतक जड़ के इतिहास रचा था। शतक जड़ा था 36 गेंदों में और इतिहास जड़ दिया था सबसे कम गेंदों में शतक लगाने का। बहुत महान खिलाड़ी वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ सुनील नारायण की एक ओवर में गाइस चार छक्के लगाए थे, कमाल था। लेकिन उसी के एक साल बाद 2015 में एटीन्थ ऑफ जैन वहाँ पर इनका रिकॉर्ड तोड़ दिया साउथ अफ्रीका के बहुत ही ख़तरनाक बल्लेबाज AB de Villiers, जिनको हम सब 360 डिग्री नाम से जानते हैं, मिस्टर 360 डिग्री, और हम बहुत पसंद करते हैं रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की तरफ से जिस तरह से वो खेला करते थे, जिस तरफ से उनके छक्के हर तरफ जाते हैं, सारे दिशाओं में उनके शॉट्स खेलते हैं, बहुत मतलब हम सब उनके फ़ैन हैं। तो उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा और 31 गेंदों में लगा दिया शतक। तो गाइज़ ये देखो बात हो गई, अगर आप क्रिकेट की फ़ैन हो तो आप रिलेट कर पा रहे होगे कि मैं किस तरह से, मतलब मुझे किस तरह से क्रिकेट कितना ज़्यादा पसंद है। तो गाइज़ चलो फिर आज के लिए बस इतना ही। गाइज़ बहुत ज़्यादा बातें नहीं करूँगी, आपका दिन भी स्पेशल होने वाला है, न्यू ईयर स्पेशल है, आप भी जाओ बहुत सारी पार्टी करो, मज़ा करो, एंजॉय करो, मैं भी थोड़ा सा छोटा मोटा पार्टी कर लूँगी। तो गाइज़ जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट मैच की। यहाँ तो मैच की बात वैसे नहीं हुई है, लेकिन मैच जो नेक्स्ट आने वाला है उसकी प्रेडिक्शन के बारे में सारी बातें करेंगे। तो गाइज़ आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा ना तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एक सेकेंड लगता है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और अच्छे अच्छे कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, ताकि मैं इस तरह के जो बहुत सारे डेटा कंटेंट मेरे दिमाग में चलते रहते हैं वो मैं नेक्स्ट भी आपके साथ किसी फेस्टिवल या कुछ कुछ बहाने से लेके आती रहूँगी। तो अच्छे अच्छे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। गाइस चलते हैं, अगर आप चाहो तो आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो और सबसे पहले Telegram को ज्वाइन कर लेना। हैप्पी न्यू ईयर फिर से बोलूँगी गाइज, हैप्पी न्यू ईयर, ढेर सारा happy new year to all of you guys.